Hardik और Irfan के बीच हुआ Twitter War, Central Contract को लेकर इन दोनों दिग्गजों के बीच हुई तकरार। अगर हम बात करें भारतीय cricket की तो इस वक्त जो Central Contract है वो चर्चाओं का विषय है। और अगर हम बात करें इस Central Contract की तो इसमें ईशान किशन, श्रेयस अय्यर और Hardik पांड्या हर तरफ सुर्खियां बटोरते हुए नजर आ रहे हैं। श्रेयस अय्यर और ईशान किशन की हर जगह थू-थू हो रही है तो Hardik पांड्या को भी लपेटे में cricket प्रशंसक और cricket पंडित लेते हुए नहीं थक रहे हैं। हालांकि अब कुछ पूर्व दिग्गज खिलाड़ी भारतीय टीम के, चाहे वो सुनील गावस्कर हो, चाहे रवि शास्त्री हो और अब Irfan पठान, वो श्रेयस अय्यर और ईशान के सपोर्ट में आ गए। लेकिन Hardik पांड्या को Irfan पठान ने Twitter पर सीधा निशाना साधा है, उनके ऊपर तल्ख टिप्पणी की है और बीसीसीआई से अनुरोध किया है कि भैया अगर आपने ईशान को, श्रेयस अय्यर को सबक सिखाया है, उनके ऊपर कार्रवाई की है, तो Hardik के ऊपर भी आपको कार्रवाई करनी होगी, उनके खिलाफ भी एक्शन लेना होगा। अगर आप बड़ी ऊंचाइयों पर पहुंचना चाहते हैं तो हर एक खिलाड़ी को समान नजरिए से देखना पड़ेगा। और इस ट्वीट में उन्होंने कुछ क्रिप्टिक सा ट्वीट नहीं किया है कि इनको भी उसी तराजू पे तौलना होगा, इनको भी उसी पैमाने पर नापना होगा। उन्होंने साफ तौर पे Hardik का नाम मेंशन किया है और जिसके बाद Twitter War शुरू हो गई है। भैया ये साफ हो गया है कि Irfan पठान बीसीसीआई के कार्रवाई से खुश नहीं है। अगर हम Irfan पठान के ट्वीट पर नजर डालें तो उन्होंने साफ तौर पे लिखा है कि ईशान किशन और श्रेयस अय्यर बड़े खिलाड़ी हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि वो अच्छे तरीके से कमबैक करेंगे, जो गलतियां हुई हैं उनको सुधारेंगे और भारतीय टीम में उनकी वापसी होगी। लेकिन उन्होंने उसी ट्वीट में यह भी मेंशन किया है कि अगर Hardik रेड बॉल cricket नहीं खेलना चाहते हैं तो फिर बीसीसीआई को यह ध्यान देना होगा कि Hardik हर एक व्हाइट बॉल डोमेस्टिक मुकाबले खेलें। अगर वो ऐसा नहीं करते हैं फ्यूचर में तो उनका Central Contract भी छीना जाना चाहिए। और अगर बीसीसीआई Hardik का Central Contract नहीं छीनती है, Hardik white ball domestic tournament नहीं खेलते हैं, तो फिर भैया उन ऊंचाइयों पर बीसीसीआई नहीं पहुंच पाएगा जिन ऊंचाइयों पर वो पहुंचाना चाहते हैं cricket को। यह साफ तौर पर लिखा है, Hardik पांड्या का नाम मेंशन किया गया इस ट्वीट में, यानी कि तकरार शुरू हो गई है यहां पर। और Hardik पांड्या की बात करें तो जब उन्होंने इंटरनेशनल डेब्यू किया था तो Irfan पठान का बल्ला लेकर डेब्यू किया था। बड़ौदा से दोनों खिलाड़ी खेल चुके हैं।
और अगर बात करें तो दोनों में काफी ज्यादा दोस्ती भी बताई जाती है, लेकिन अब चीजें बदल गई हैं। Hardik के रवैये से Irfan पठान बिल्कुल खुश नहीं है, उनके एटीट्यूड से खुश नहीं है। और फिर अब बीसीसीआई ने जो दोहरा मापदंड श्रेयस अय्यर, ईशान किशन के लिए रखा है और Hardik के लिए कुछ अलग रखा है, उससे तो और ये बिल्कुल खफा हो गए। उन्होंने बीसीसीआई को हिदायत दी है कि Hardik को भी आपको उसी तराजू पे नापना होगा, उसी तराजू पे तौलना होगा जिस तराजू पे आपने ईशान और श्रेयस को तौला है। अगर आपने उनसे Central Contract छीना है तो Hardik से भी आपको Central Contract छीनना चाहिए था। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि अगर फ्यूचर में Hardik ऐसा करते हैं तो आपको करना ही होगा, तभी आप नई ऊंचाइयों पर पहुंच सकते हैं। इसके बाद जब hardikpandya से इन सभी बातों पर पूछा गया कि Hardik भाई आप बताओ Irfan पठान की ये जो तल्ख टिप्पणी आई है इस पर आप क्या कहना चाहेंगे, तो Hardik ने सीधे बोला कि भैया वो इन सभी चीजों में, इन सभी बातों में नहीं फंसना चाहते हैं। जिसने जो बोल दिया Twitter पे बोल दिया, मुझसे उसका कुछ लेना देना नहीं है, मैं होम बॉय हूं, घर में मौज मस्ती करना जानता हूं, बस उतने से मुझे मतलब है। फिर जब फील्ड पे आता हूं तो अपना हंड्रेड परसेंट देता हूं। यह Hardik का बयान आया। Irfan पठान ने ट्वीट करके भैया सनसनी मचा रखी है। कमेंट सेक्शन में कमेंट आप दाग दीजिएगा कि Irfan पठान की इस ट्वीट से आप कितने सहमत हैं। क्या बीसीसीआई को Central Contract Hardik से भी छीन लेना चाहिए था, या फिर अब आगे अगर hardikpandya white ball cricket domestic मुकाबलों में नहीं खेलते हैं तो उनसे Central Contract छीना जाना चाहिए नहीं, नहीं या नहीं छीना जाना चाहिए। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।